मुस्लिमों और अलपसंख्यकों को स्ताधने के लिए मोधी सरकार ने बड़ा राजनीतिक दाउं खेला है मोधी सरकार कल से एक ऐसी पंचयत शुरू करने जा रही है जिसमें मुसल्मान और दूसरे अलपसंख्यक समुदाई के लोग हिस्सा लेंगे पहली पंचयत कल हरियाना के मेवात में होगी इसके बाद दूसरी पंचयत 6 अक्टूबर को राजस्थान के अलवर में होगी अलपसंख्यक मामलो के मंतरी मुकतार अबास नक्वी को पंचयतों की कमान सौपी गई है और देश भर में इस तरह की पंचयतों का आयोजन भी किया चाएगा आपको बता दे कि तीन दिन पहले ही रविवार को पिम नरेंदर मूदी ने दीन दयार उपाध्याय के एक बयान को दोहराते हुए कहा था ना मुसल्मानों को पुरस्कृत करे ना तिरस्कृत करे बलकि उनका परिश्कार करे मुसल्मान कोई वोट की मंडी का माल नहीं और घ्रिणा की वस्तू नहीं है उसे अपना समझे वैसे भले ही पीम मुदी ने मुसल्मानों को वोट की मंडी मानने वालो को निशाने पर लिया हो लेकिन मूदी सरकार के इस फैसले को मुस्लिम बोर्ट बैंक को साधने से चोड़ कर देखा जा रहा है देखते रहे ये डीबे लाइब